आप सभी दोस्तों का anupam Classes में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आपको पता है कि यूपीटीईटी की तैयारी के लिए अब दिन बहुत कम बचे हैं, इसलिए evs सब्जेक्ट की तैयारी के लिए हम लोगों ने 500 प्रश्नों की ऐसी सीरीज बनाई है जिसमें evs का एक एक टॉपिक कवर हो गया है। ओके, और ये प्रश्न 500 नहीं है यार, ये आपके लिए 5000 प्रश्न बनके सामने आएंगे। ओके, तो ये हमारी पहली वीडियो है। ऐसे ही करके धीरे धीरे करके पेपर के पहले ये सभी 500 प्रश्न आपके कवर कर दिए जाएंगे। चलिए ठीक है, तो और थोड़ा स्पीड से चलने की कोशिश करेंगे क्योंकि हम नहीं चाहते हैं कि आपका एग्जाम के टाइम थोड़ा सा भी टाइम बर्बाद हो। तो देखते हैं हमारा पहला प्रश्न कौन सा है। वायुमंडल का वह क्षेत्र जिसमें बादलों का बनना, बिजली कड़कना, तूफानों व आंधियों का होना पाया जाता है, तो किस में पाया जाता है, किस मंडल में पाया जाता है? ठीक है, तो ये पाया जाता है हमारा क्षोभ मंडल में। ठीक है, मैं टाइम नहीं वेस्ट करना चाहता इसलिए चारों ऑप्शन नहीं पढ़ूंगा, सीधे आंसर बताऊंगा और समझाऊंगा। ठीक है, तो क्षोभ मंडल की ऊंचाई क्या है? क्षोभ मंडल जो हमारा है धरातल से ऊपर पाया जाता है, कहाँ? 8 किलोमीटर से लेके 18 किलोमीटर तक इसकी ऊंचाई होती है। ओके, और समताप मंडल की अगर बात करें तो समताप मंडल किसके लिए फेमस है? समताप मंडल में हमारे जितने भी जो वायुयान वगैरह हैं वो सब चलते हैं। ठीक है, इसके अलावा जो हमारी ओजोन परत है वो भी किसमें पाई जाती है? समताप मंडल में ही पाई जाती है। मध्य मंडल में ऐसी कोई खास चीज़ नहीं होती है। ठीक है, लेकिन आयन मंडल की अगर बात करें तो जितनी भी हमारी रेडियो तरंगें होती हैं, टेलीविज़न और इन सब की जो दीर्घ तरंगें होती हैं, ये सभी का काम कहाँ से होता है? आयन मंडल से ही होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा कौन सा है। बहुत अच्छा क्वेश्चन था। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखिए, पृथ्वी, अ, प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन वर्ष उन्नीस सौ बानवे कहाँ आयोजित किया गया था? तो ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया, हर पेपर में आता है। रियो डी जेनेरियो, ठीक है, 1992 में। इसके अलावा कभी कभी पूछ लेता है प्लस ट्वेंटी, रियो ट्वेंटी ऐसे करके पूछ लेता है, तो वो कहाँ पे हुआ था? वो भी रियो में ही हुआ था। कब हुआ था भाई? प्लस ट्वेंटी मतलब बारह साल, बीस साल जोड़ दो उसमें तो कितना बजाएगा? 2012। ठीक है, 2012 में रियो प्लस ट्वेंटी हुआ था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हमारा कौन सा है। बहुत आसान क्वेश्चन है, हरे पेड़ पौधे क्या होते हैं? प्राथमिक उपभोक्ता, अ, प्राथमिक उत्पादक, द्वितीयक उत्पादक, तृतीयक या सर्वाहारी। तो ये क्या है? उत्पादक होते हैं यार। ठीक है, सूर्य से प्रकाश लेके चीजों को बनाते हैं, जैसे घास उगाई हमारी, है ना, फ-, फल वगैरह हो गए, तो वो सब क्या है? प्राथमिक, अ, उत्पादक हैं ये सब। ठीक है, क्योंकि सब कुछ इन्हीं पे डिपेंड करता है। चलिए अगला प्रश्न हमारा कौन सा है? अगला प्रश्न है, मनुष्य किस प्रकार का उपभोक्ता है? उपभोक्ता वो होता है जो दूसरों से अपना भोजन प्राप्त करता है। जैसे हम लोग क्या करते हैं, जानवरों से या फिर, अ, प्राथमिक जो उत्पादक होते हैं उनसे अपना भोजन प्राप्त करते हैं। ठीक है, तो हम क्या हैं? अ, सर्वभक्षी उपभोक्ता हैं। बिल्कुल यार सर्वभक्षी हैं, क्योंकि हम मांस भी खाते हैं, मतलब मैं नहीं खाता बट मांस भी खाते हैं मनुष्य, और अपना शाकाहारी भी होते हैं। ओके, तो ये उपभोक्ता सर्वभक्षी उपभोक्ता में आ जाएगा। क्लियर है। और इसके अलावा इसको अगर रखेंगे तो तृतीय, तृतीयक उपभोक्ता में भी रख सकते हैं। ठीक है, तृतीयक उपभोक्ता में वैसे आता है, लेकिन सर्वभक्षी है तो सर्वभक्षी में हम बेटर ऑप्शन लगाएंगे फर्स्ट वाला। ओके, तो ये चीज भी ध्यान रखनी। देखिए सही तो ये भी है बट वो सर्वभक्षी उपभोक्ता के अंतर्गत आता है। ठीक है, इसलिए चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हमारा कौन सा है। चौथा क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन द्वितीय श्रेणी का उपभोक्ता है? द्वितीय श्रेणी का उपभोक्ता कौन सा आता होता है? जो प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता को खाता है। उपभोक्ता, प्रथम श्रेणी का उपभोक्ता कौन सा होता है? जो देखो यार सबसे पहले हमारा होता है उत्पादक। ठीक है, पहले प्रथम पे होता है हमारा उत्पादक। उत्पादक कौन होता है? घास फूस। ठीक है, पेड़ पौधे। उसके अलावा आता है घास फूस को खाने वाला कौन सा आता है? कीड़े मकोड़े हो गए हमारे, है ना, जैसे कि चूहा वगैरह हो गए, ये सब। अब ये तो हो गया प्रथम प्रकार का। यहाँ पे जो हम करेंगे ये हमारा होगा प्रथम उपभोक्ता। अब इसको जो खाएगा वो हमारा होगा द्वितीय उपभोक्ता। तो हम हमसे क्या पूछा है? द्वितीय श्रेणी का। ओके, तो द्वितीय में हमारा कौन सा आएगा? सांप आ सकता है। ठीक है, क्योंकि ये तो हमारा प्रथम श्रेणी का उपभोक्ता हो जाएगा। मानव नहीं, बकरी प्रथम में आ जाएगी, सांप हो सकता है। ठीक है, तो ये हमारा सांप ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा, क्योंकि वो चूहा अगर वो खा लेता है, सिंपल, है ना। पांचवा प्रश्न देखिए क्या है, यदि एक मेढक एक टिड्डे को खाता है तो ऊर्जा स्थानांतरण होगा, कहां से कहां पे होगा? मतलब मेढक एक टिड्डे को खाता है, मतलब प्राथमिक टिड्डा क्या है यार, प्राथमिक उपभोक्ता है, क्योंकि वो तो किसी घास को खा रहा है ना, तो वो उपभोक्ता है। ठीक है, पहली बात फर्स्ट नंबर का उपभोक्ता हुआ। अब इसको कौन खा रहा है? मेढक खा रहा है, तो क्या है, तो कहां से हो रहा है? थर्ड ऑप्शन देखिए क्या है, सिंपल, प्राथमिक उपभोक्ता से दूसरे उपभोक्ता को, क्योंकि भोजन इससे प्राप्त हो रहा है तो भाई वैसे ही तो जाएगा, सिंपल, है ना। चलिए समझ में आ गया ना। अगला प्रश्न देखो क्या है। देखो आप लोग क्वेश्चन को जरूर देखिए और आप बताइए क्लास में कि हमारे कितने प्रश्न सही बन रहे हैं। अगर आपके 20 प्लस आपके नंबर आ रहे हैं तो ये मान के चलिए आपकी तैयारी ठीक ठाक है, है ना, ठीक ठाक तैयारी है, आपका एग्जाम निकल सकता है। लेकिन अगर ये 20 से कम आ रहे हैं तो भाई आपको पढ़ने की ज़्यादा ज़्यादा ज़रूरत है अभी, है ना। छठा प्रश्न देखिए, जब मोर सांप को खाता है, सांप कीड़ों को खाता है और कीड़े हरे पौधों का खाते हैं, तो मोर का पोषण तल क्या है? ठीक है, तो हरे पौधे पहले नंबर पे, ये तो हमारे हो गए उत्पादक। फर्स्ट सेकंड नंबर पे कौन आएगा? उपभोक्ता, प्रथम प्रकार का उपभोक्ता इसमें आएगा, प्रथम उपभोक्ता। ठीक है, थर्ड पे क्या आएगा? द्वितीय उपभोक्ता, क्योंकि यहां पे हमारा उत्पादक है, इसलिए, ठीक है। तो हमसे क्या कह रहा था, मोर सांप को खाता है, यहाँ पे कीड़े हो जाएगा, कीड़े प्रथम में हो जाएंगे और कीड़ों को सांप खा रहा है तो ये हमारा हो जाएगा द्वितीय उपभोक्ता। और मोर, तो मोर पूछ रहा है ना, तो मोर का तृतीय पे आ जाएगा, सिंपल। या फिर हम भी कह देंगे कि तृतीय तो यहाँ पे है नहीं, तो अंतिम अपघटक नहीं हो सकता भाई, सिंपल समझो बात। तो खाद्य पिरामिड का जो शीर्ष है, क्योंकि भाई मोर को कोई भी मार के नहीं खाता है, मोर को कोई मार के नहीं खाता, गिद्ध को कोई भी मार के नहीं खाता, तो ये क्या होता है, खाद्य पिरामिड के शीर्ष पर होते हैं, ठीक है। तो चौथा जो ऑप्शन होगा ये होगा, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन था यार, इसको ना समझने वाला है, जब तक समझोगे नहीं तो श्रेणी आपकी बिगड़ जाएगी फिर, है ना। तो ये सब नहीं करना है हमारा। सातवां प्रश्न देखो क्या है, आप लोग आंसर देते जाइए कमेंट में अगर आपको पता है तो, ठीक है ना। जो शाकाहारी जंतु भोजन के लिए हरे पेड़ पौधों पर निर्भर रहते हैं तो उनको क्या कहते हैं यार, वो सिंपल सी बात है, वो उपभोक्ता होते हैं, लेकिन किस चरण के उपभोक्ता होंगे, प्रथम प्रकार के, क्योंकि प्रथम प्रकार का उपभोक्ता हरी शाकाहारी जो चीज़ें होती हैं उनको खाता है, फल फल जो हो गए, घास फूस हो गई, पेड़ पौधे हो गए, इन सबको खाता है, ठीक है। तो ये प्रथम उपभोक्ता हो गया। अगला प्रश्न देखो, सातवां कह रहा है अत्यधिक चारण का परिणाम है। चारण मतलब जो है मैदानों को चर लिया गया बहुत ज़्यादा, चाहे जानवरों को देना, तो क्या होगा, मृदा प्रदूषण हो सकता है क्या? नहीं, मृदा प्रदूषण तो नहीं होगा। ताप प्रदूषण, गर्मी बढ़ जाएगी क्या? नहीं। जलवायु बदल जाएगी? नहीं यार, सिंपल सी बात है, मृदा का अपरदन होगा, क्योंकि घास जब चर जाएगी तो पानी बचेगा, और घास क्या करती है, पानी के बहाव को रोकती, रोकने की कोशिश करती है, और इसलिए मिट्टी नहीं कट पाती है। लेकिन जब घास ही नहीं है तो क्या होगा, मिट्टी बह जाएगी, यानी कि मृदा अपरदन हो जाएगा, है ना। अगला प्रश्न देखिए आठवां, दचिगम या डा, दाचीगम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये सिंपल है, कहाँ पे? जम्मू कश्मीर राज्य में है, ठीक है। और ये फेमस किसके लिए है? ये जो हमारे हंगुल जो है, जो मृग होता है, हंगुल मृग, या फिर यहाँ पे एक दूसरा जो मृग पाया जाता है कस्तूरी मृग, वो भी यहाँ पे पाया जाता है, ठीक है। तो इन दोनों चीज़ों के लिए ये बहुत ज़्यादा फेमस है, ठीक है, जम्मू कश्मीर में है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यार, पेपर में किसी भी टाइम पूछ सकता है कहीं भी। नौ नंबर प्रश्न देखो क्या है, पृथ्वी पर पहुंचने से पहले ओजोन परत किन किरणों को अवशोषित करती है? तो ओजोन परत का काम क्या है भाई, जो हानिकारक पराबैंगनी किरणें होती हैं उनको वो अवशोषित कर लेता है, ठीक है। परा जो ओजोन लेयर होती है इसकी ऊंचाई कितनी होती है, कितनी ऊंचाई पे पाया जाता है? तो ये हमारा पाया जाता है पंद्रह किलोमीटर से लेके पैंतीस किलोमीटर तक। किस मंडल में? समताप मंडल, मैंने अभी बताया था थोड़ी देर पहले, ठीक है ना। चलिए दसवां प्रश्न देखो क्या है, निम्नलिखित में से किस राज्य में गल्फ ऑफ मन्नार मेरीन राष्ट्रीय पार्क स्थित है? ये कहाँ पे है गल्फ ऑफ मन्नार? भाई सीधी सी बात, जब गल्फ ऑफ मन्नार की बात करें तो आप सीधे चले जाओ कहाँ पे, ये हो गया इंडिया हमारा, और ये यहाँ पे श्रीलंका है, और इसके इसके बीच में यहाँ पे कहीं पे क्या है, गल्फ ऑफ मन्नार है, ठीक है। तो यहीं पे हमारा मरीन राष्ट्रीय पार्क भी बनाया गया है। चलिए, तो हमारा ये किसमें होगा, यहाँ पे ये तमिलनाडु पड़ सकता है, यहाँ पे ध्यान दीजिए, ये हमारा तमिलनाडु है यहाँ पे ना, तो तमिलनाडु क्षेत्र में पड़ता है, ठीक है। गलती से ये मत लगा देना अंडमान लगा दिया कुछ भी, नहीं, गलत हो जाएगा। तो लगाना है हमारा तमिलनाडु। अगला प्रश्न देखो क्या है, देखिए मैं आपका टाइम नहीं वेस्ट करना चाहता हूँ, इसलिए जल्दी जल्दी करने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप लोग वीडियो को जरूर से शेयर कर देना। तो ग्यारह नंबर प्रश्न बताओ क्या है, देखो क्या है, मृतोपजीवी अपना पोषण प्राप्त करते हैं। मृतोपजीवी मतलब मृतों के, मृत के ऊपर जो जीवित रहता है मृतोपजीवी कहलाता है, सिंपल है ना। तो वो कहाँ से अपनी पोषण प्राप्त करेगा यार, जो मृत के ऊपर जिंदा है तो मृत से ही लेगा ना यार। तो हरे से निर्मित नहीं हो जाएगा, मृत एवं सले गले पदार्थ होते। तो सेकेंड ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है, है ना। चलो हमारा सेकेंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो गया। मृत एवं सले गले पदार्थों से ही अपनी जो भी हमारी आवश्यकता होती है उसकी वो अपनी पूरी करता है, ठीक है। जैसे कवक हो गया, है ना, ये सब वहीं से होता है, ठीक है। बारह नंबर क्वेश्चन देखो क्या है, वन्य हाथियों की रक्षा के लिए प्रोजेक्ट हाथी योजना कब प्रारंभ की गई थी? तो प्रोजेक्ट टाइगर जो हमारी योजना थी वो 1992 में प्रारंभ करी गई थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूपी टेट का तो बहुत फेवरेट क्वेश्चन है, है ना। जहाँ पे भी evs या जियोग्राफी आ रहा है ये आएगा ही आएगा, ऐसा क्वेश्चन हमेशा आते हैं, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर तेरह देखो क्या है, सजीवों की विशेषताएं क्या है, सजीव क्या क्या कर सकते हैं, क्या विशेषता है, पोषण करते हैं क्या, बिल्कुल खाते पीते तो हैं, पोषण हो रहा है। वृद्धि होती है, विकास होता है उनका, बिल्कुल होता है। उत्सर्जन करते हैं, मतलब जो खाएंगे तो निकालेंगे नहीं क्या, बिल्कुल निकालते हैं। तो ये तीनों चीज़ें होती हैं, मतलब उपर्युक्त सभी, ठीक है ना। चलो ये तो बिल्कुल बहुत ही आसान क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखो चौदह नंबर क्या है, विश्व जल संरक्षण दिवस किस तिथि को आयोजित किया जाता है? देखो कुछ जो तिथियां हैं, एक बहुत इंपॉर्टेंट तिथियां हैं, दस पंद्रह हैं, ठीक है, तो उनको याद करके भाई ज़रूर जाना, एक प्रश्न तो आएगा ही आएगा, ठीक है। तो ये हमारा जो आ, आ, जल संरक्षण की बात करते हैं तो ये हमारा जो बाईस मार्च है ये हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। बाईस मार्च को हम जल संरक्षण विश्व स्तर की बात कर रहे हैं, ठीक है ना, तो विश्व स्तर पर हम जल संरक्षण की बात करते हैं। और उसके अलावा हम बात करें अगर सोलह सितंबर की, तो सोलह सितंबर को ओजोन संरक्षण दिवस मनाया जाता है। और बाईस को क्या मनाते हैं हम लोग हैं, बाईस मई को मनाते बनाते हैं जैव विविधता दिवस, बायोडाइवर्सिटी डे, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। और चौबीस को हम क्या मनाते हैं, चौबीस को मनाते हैं शायद, चौबीस को मनाते हैं पंचायती राज दिवस, ठीक है ना।
ये भी पूछ सकता है आपको, पंचायती राज दिवस, इसको मनाया जाता है 24 अप्रैल को, ठीक है ना। तो सब बता दिया मैंने, तो ये इंपॉर्टेंट है, सभी जरूर याद कर लीजिएगा इसको, ठीक है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखो क्या है, निम्नलिखित में से असत्य को पहचानिए, असत्य को पहचानना है, ठीक है। तो पहचानते हैं भाई सत्य को। जल में नाइट्रेट की अधिकता से क्या होता है? ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है क्या? बिल्कुल सही है। तो देखो असत्य को पहचाने कर मैं पढ़ा रहा हूँ तो साथ में ये भी ध्यान रख लो कि जल में नाइट्रेट की जब अधिकता होती है तो ब्लू बेबी सिंड्रोम हो जाता है। तो भाई जब प्रश्न करो तो ये नहीं कि एक प्रश्न पढ़ रहे हैं, नहीं, बहुत चीज़ों की प्रैक्टिस हो रही होती है ना। तो ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है, बिल्कुल सही बात है। जल में कैडमियम की अधिकता से क्या होता है? इटाई इटाई रोग होता है, कैडमियम इटाई इटाई रोग, बिल्कुल ये भी सही है। जल में आर्सेनिक की अधिकता हो जाती है तो क्या होता है? ब्लैकफुट रोग हो जाता है, ये भी सही है। तो भाई बचा कौन सा? चौथा ऑप्शन, सीसा युक्त जल से एक्जीमिया रोग, नहीं एक्जीमिया रोग नहीं होता है। सीसा युक्त जो जल होता है, लेड से जो युक्त जल होता है, उससे हमारा कौन सा रोग होता है? इससे होता है मिनी माता रोग, ठीक है, मिनी माता रोग होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसमें सब कुछ कवर हो गया, तीन चार क्वेश्चन हो गए इसमें तो, ठीक है ना। चलो सोलह नंबर क्वेश्चन तो क्या है, कितने डेसिबल तीव्रता की ध्वनि तरंगे श्रवण शक्ति में ह्रास उत्पन्न करती हैं? देखो यार आसान क्वेश्चन है, लेकिन कभी-कभी डाउट भी हो जाता है क्योंकि बहुत ही क्लोज डेटा पूछ लेते हैं। अब जैसे हमसे पूछा सही आंसर इसका बताऊं मैं क्या है, सही आंसर जो है ये है नब्बे डीबी। अब लोग क्या है, अगर याद नहीं होगा तो क्या होगा, कंफ्यूज आएंगे। अगर अस्सी दिया होता तो बड़ा कंफ्यूज जाते, देखो सौ दिया है तो इसमें भी कंफ्यूज सकते हैं। देखो ध्यान रखो ये नब्बे डीबी है। देखो अब जब इंसान बातें कर रहे होते हैं आपस में तो उनकी जो, जो डीबी होती है वो लगभग पैंतीस के आसपास होती है, तीस पैंतीस चालीस तक आराम से बात होती है उनकी, ठीक है, डीबी की। अब डीबी क्या है, डेसिबल इसको बोलते हैं, ठीक है, डीबी डेसिबल। अच्छा इसके अलावा एक चीज़ और होती है, जो ध्वनि तरंगों की जो फ्रीक्वेंसी होती है, कभी-कभी फ्रीक्वेंसी पूछ लेता है, वो कितनी होती है, ट्वेंटी हर्ट्ज से ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज। तो ये चीज़ बिल्कुल अलग है और ये चीज़ बिल्कुल अलग है, इसको ध्यान रखिएगा वरना गड़बड़ा जाएगा सब मामला, है ना। तो गलती नहीं करनी है भाई, गलती करी तो सब गया। तो प्रश्न नंबर सत्तर देखो क्या है, वायुमंडल में उपस्थित गैसों में कार्बन डाइऑक्साइड गैस का प्रतिशत है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, लेकिन फिर भी देखो क्या है, आ, अगर कार्बन डाइऑक्साइड की हम जब बात करते हैं तो ये हमारा है point zero three percent, point zero three percent. देख रहे हो ना कितना कम है, एक से भी बहुत कम है, ठीक है ना। आ, चार की बात कर करें तो चौथा ऑप्शन जो है पॉइंट नाइन थ्री, ये हमारी होती है आर्गन, ठीक है। बाकी ऑक्सीजन और नाइट्रोजन तो आपको पता ही है, लेकिन यहाँ पे देखो ऑक्सीजन का लगभग इक्कीस होता है ना, लेकिन यहाँ पे देखो पॉइंट टू वन लिखा है। अब जल्दबाजी में कभी ऑक्सीजन का पूछे और पॉइंट टू वन लिखा हो परसेंट, तो यह ना हो कि जल्दबाजी में पॉइंट वाले में लगा के आंसर आएगा, गलत होएगा। इक्कीस लिखा हो पूरा पूरा तभी लगाना है ना, ठीक है ना। तो चलो समझ में आ गया ना। थर्ड ऑप्शन होगा point zero three percent carbon dioxide, argon है पॉइंट नाइन थ्री परसेंट। चलो स्मॉग, अट्ठारह क्वेश्चन में क्या है, धुंध। धुंध किससे बनता है? धुंध बनता है हमारा धुएं और कोहरे को मिला के, ठीक है ना। कभी कभी ठंडी के मौसम में क्या होता है, जो आग वाग जलाते हैं, गांव में भी ऐसा होता है, जब आग किसी गांव के में बहुत ज़्यादा जला दी जाती है और कोहरा भी बहुत पड़ रहा होता है, तो वो दस ग्यारह बारह बजे तक जो है धुंध छाई रहती है। और शहरों में भी ऐसा होता है, शहरों में जो धुआं होता है वो पेट्रोल की वजह से होता है, पेट्रोल डीजल इन सब की वजह से, और ठंडक तो वहाँ पड़ती है, तो ये क्या है, एक स्मॉग बन जाता है, ठीक है ना। अच्छा आ, अच्छा स्मोक है क्या? देखो यार स्मॉग होता क्या है, एस एम ओ जी। अब इस स्मोक, इस ये दो शब्दों से मिलकर बना है, क्यों, कौन कौन से? स्मोक जो है एस एस एम ओ, ये बना है स्मोक से, S M O K E smoke plus G fog, ठीक है, जी यहाँ से आया है, एस एम ओ यहाँ से आया है, तो दोनों को मिला के स्मोक बन गया। सिंपल। ये चीज़ आपको शायद नहीं पता होगी, ये बहुत बहुत अच्छी चीज़ है, मैंने आज ही देखी, बहुत अच्छी चीज़ है। स्मोक प्लस फॉग मिला के क्या बन जाता है, स्मोक बन जाता है। क्लियर। अगला प्रश्न देखो क्या है, उन्नीस नंबर, कौन सी बीमारी दूध दूषित जल पीने से फैलती है? कौन सी बीमारी दूषित जल पीने से फैलती है? तो भाई दूषित जल से कौन से फैलती है? एड्स वायरस से फैलता है, टाइफाइड, टाइफाइड किससे फैलता है? यही प्रश्न आंसर सही है हमारा, टाइफाइड ही ऐसी बीमारी है जो दूषित जल से फैलता है। तो ये जो आप शहरों में जाते हैं ना, जैसे ही गांव के बच्चे या फिर छोटे से इलाके के जो जो बच्चे होते हैं कभी भी पढ़ने बाहर जाते हैं, तो सबसे पहले वो टाइफाइड से ही बीमार होते हैं, क्योंकि वहाँ पे सबसे गंदा पानी मिलता है पीने के लिए, अच्छा पानी नहीं मिलता है। एनीमिया, एनीमिया जो होता है हमारा, जब ब्लड में आयरन की कमी हो जाती है तब हमें एनीमिया हो जाता है। तो हम क्या कहते हैं, हरी चीज़ें खाओ जल्दी जल्दी, गुड़ खाओ, ये सब खाने से क्या होता है, हमारा आयरन बहुत तेज़ी से बढ़ जाता है। टिटनेस क्या होता है? टिटनेस जो होता है हमारा बैक्टीरिया से फैलता है। कौन सा बैक्टीरिया होता है? क्लॉस्ट्रीडियम टिटैनी, ठीक है ना, क्लॉस्ट्रीडियम टिटैनी। तो यहाँ पे दूसरे जल वाला जो ऑप्शन होगा हमारा टाइफाइड होगा, सिंपल, है ना। थोड़ा सा गंदा कर दिया है यार, इसको देख लेना, है ना। ऐसा नहीं है कि भाई गंदा इसलिए किया क्योंकि आपको समझाना ज़्यादा है ना, इसलिए गंदा किया है। चलो बीस नंबर क्वेश्चन, मिनी माता रोग प्रदूषित प्रदूषण जनित रोग है, ठीक है, जो परिणाम है किस चीज़ का? अभी बताया था मैंने, मिनी माता किससे होता है? जहाँ पे पारा आपको दिख जाए वही लगा दो, कहाँ पे पारा दिख रहा है, कहीं है पारा? ये औद्योगिक पारा अपशिष्ट को पानी में जो छोड़ा जाता है तो उससे क्या होता है, वो पानी के साथ मिलके कहीं ना कहीं से हम अपने शरीर में पहुंच जाता है, ठीक है ना। तो क्या होता है, उससे हम लोगों को क्या मिनी माता रोग हो जाता है। अभी बताया था आप लोग को, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलिए 21 नंबर प्रश्न देखिए क्या है, दूध से मक्खन निकालने वाली मशीन निम्नलिखित में से किस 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 सिद्धांत पर कार्य करती है? तो ये अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा साइंस का देखो यार, evs में कोई भरोसा नहीं है कहाँ से क्या पूछेगा, है ना। इसलिए एक बार मैं कहूँगा कि आप जितने भी जिस बुक से पढ़ रहे हैं तो कहीं ना कहीं जितनी भी चीज़ें दी हैं एक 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 एक, एक, एक बार रीडिंग ज़रूर मान लो उसकी, है ना। तो दूध वाली जो मशीन होती है, दूध मक्खन निकालने वाली, वो काम करती है हमारा अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर।
ठीक है, अपकेंद्रीय बल आपको नहीं पता क्या? देखो अपकेंद्रीय बल ऐसा होता है कि अगर कोई घूमने हिलने डुलने वाली चीज़ है, तो जैसे कि वॉशिंग मशीन होती है, वॉशिंग मशीन में क्या होता है, बीच में ये तो सेंटर है, सेंटर है, कपड़े यहाँ भरे होते हैं आपके, कपड़े भरे होते हैं। अब इन पे जो फोर्स होता है वो बाहर की ओर लगता है, ठीक है ना। ये फोर्स केंद्र से जब अपोजिट साइड में ऐसा फोर्स लगता है ना, देखो बाहर की ओर भागते रहते हैं, चिपक चिपके रहते हैं, तो इस प्रकार का जो फोर्स होता है ये हमारा अपकेंद्रीय बल होता है। यही काम, यही कॉन्सेप्ट हमारा दूध से मक्खन निकालने वाली मशीन में भी लगता है, सिंपल, है ना। तो यहाँ पे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं अपकेंद्रीय बल से, जो कि हमारा पूरा तरह गलत हो जाएगा, वो अलग ऑप्शन में आएगा, यहाँ पे नहीं, ठीक है ना। चलो अगला क्वेश्चन देखो, बाईस नंबर क्या है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। धूप के चश्मे के लिए कौन सा कांच का प्रयोग होता है? धूप के चश्मे के लिए, तो धूप के चश्मे के लिए प्रयोग हम करते हैं क्रुक्स कांच, ठीक है ना। क्रुक्स कांच हम यहाँ पे प्रयोग करते हैं। एक्चुअली सीरियम ऑक्साइड यहाँ पे इसमें होता है, वो जो है जब धूप में जाते हो तो उसका कलर बिल्कुल आगे आ, सिल्वर प्लेट, सिल्वर जैसी कुछ चमक आ जाती है जिससे, ठीक है ना, तो वो पराबैंगनी किरणों को रोकती है, है ना। जो सीरियम ऑक्साइड होता है किस लिए मिला जाता है? पराबैंगनी किरणों को रोकने के लिए, पराबैंगनी किरणों को रोकने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। अच्छा, पायरेक्स कांच की बात करें तो पायरेक्स कांच जो होता है, हमारी लेबोरेटरी में जो भी कांच यूज़ किए जाते हैं, जिन जिनको हमें गर्म करना होता है, जैसे परखनली में हम कोई पदार्थ डालते हैं, बहुत गर्म करते हैं हाई टेम्परेचर पे, तो उस टाइप की जो चीज़ें बनाई जाती हैं वो पायरेक्स कांच से बनाई जाती हैं। ओके, अगर हम बात करें पोटास कांच की, तो पोटास कांच का भी लेबोरेटरी में ही केमिस्ट्री में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, लेकिन वहाँ पे केमिकल्स को रखने के लिए, गर्म करने के लिए नहीं, बस इतना ही अंतर है दोनों में। दोनों ही लेबोरेटरी में जो चीज़ें बनाई जाती, जो यूज़ करी जाती हैं बर्तन, वही बनाए जाते हैं दोनों से, पोटास कांच और पायरेक्स से भी। लेकिन पायरेक्स जो होता है हीट रेजिस्टेंस होता है, आप गर्म करते चलाओगे उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा, लेकिन पोटास कांच बेकार हो जाएगा वहीं पे, ठीक है ना। लेकिन दोनों के लगभग एक जैसे काम है, रखने के लिए यूज होता है केमिकल्स। थर्ड ऑप्शन देखो, फ्लिंट कांच। फ्लिंट कांच का प्रयोग कहाँ पे होता है? फ्लिंट कांच का प्रयोग होता है हमारा जो लेंस वगैरह बनाए जाते हैं, जैसे सूक्ष्मदर्शी, दूरदर्शी, इन सब टाइप के जितनी भी चीज़ें बनाई जाती हैं, है ना, ये सब फ्लिंट कांच से बनाए जाते हैं। ये चारों ऑप्शन मैंने बता दिए हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन था। चलो, इसीलिए मैंने बोला यार 500 प्रश्न नहीं है, ये 5000 प्रश्न आपके बन जाएंगे जाके यहाँ पे, और कुछ ना कुछ इसमें से पूरी 500 की सीरीज में से कुछ ना कुछ प्रश्न आपको मिलेंगे मिलेंगे पेपर में, है ना। तो तेईसवें प्रश्न देखो, बांध बनाकर रोके गए पानी में किस प्रकार की ऊर्जा होती है, कैसे बनती है ऊर्जा? तो स्थिति जो है, जब हम पानी को बहुत ऊंचे लेके जाते हैं, ठीक है ना, अब इस जैसे मान लो बाल्टी भर पानी छत पे लेके गए और गिरा हो जाके इस पे, तो नीचे जो खड़ा व्यक्ति उस पर उसको चोट लगेगी। वो चोट कहाँ से लगेगी? क्योंकि इस जो ऊपर ले जाके पानी गए थे इसमें स्थितिज ऊर्जा आ गई है। तो पानी को भी बांध बनाते हैं तो पानी बहुत ऊंचे से फेंकते हैं, तो क्या होता है, वो वहाँ भी स्थितिज ऊर्जा को हम कन्वर्ट करते हैं किसमें, विद्युत ऊर्जा में। पहले मैकेनिकल होती है, मैकेनिकल से फिर विद्युत ऊर्जा में चेंज होती है, ठीक है। तो ये भी थोड़ा समझने वाली बातें हैं, इसलिए मैं आपको समझाता चला जा रहा हूँ।
चलो चौबीस नंबर प्रश्न देखो क्या है। अगर आपको प्रश्न अच्छे लगे हैं यार तो लाइक वाइक करते रहो, शेयर वेयर कर दिया करो, है ना। ठीक है, चौबीस नंबर प्रश्न देखो, निम्नलिखित में से कौन सा यंत्र अथवा उपकरण आर्किमिडीज सिद्धांत पर कार्य करता है? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मैं सच कह रहा हूँ, लगभग 90% लोग यहाँ पे गलती करने वाले हैं, 90% लोग गलती करने वाले हैं। क्यों? क्योंकि जीवन रक्षक पेटी किस पे काम करती है? आर्किमिडीज पे करती है। ये तो आप सही लगा दोगे, पनडुब्बी भी लगा दो, आपको लगेगा कि हाँ हाँ हो सकता है, लेकिन यहाँ पे कंफ्यूज होगा क्योंकि पनडुब्बी तो पानी के अंदर रहती है, तो वहाँ आर्किमिडीज लगेगा नहीं लगेगा? बिल्कुल लगेगा यार, वहाँ पे भी लगता है, है ना। लेकिन लैक्टोमीटर, लैक्टोमीटर तो फैट नापता है दूध में, उसमें क्या लगेगा? क्या यहाँ पे आर्किमिडीज सिद्धांत लगेगा? बिल्कुल लगेगा भाई। यहाँ पे जो लैक्टोमीटर का जो कॉन्सेप्ट होता है वो आर्किमिडीज के सिद्धांत पे ही कार्य करता है, इसलिए यहाँ पे तीनों के तीनों ही सही होंगे, ध्यान रखना, ये सभी सही हैं। आर्किमिडीज पे जीवन रक्षक पेटी, पनडुब्बी, लैक्टोमीटर। तो लैक्टोमीटर का आई थिंक लोगों को नहीं पता होगा मुझे लगता है, है ना। चलो पच्चीस नंबर प्रश्न देखो क्या है, निम्नलिखित में से आ, किस कारण से लालटेन व लैंप की बत्ती में तेल ऊपर चढ़ता है? तो जब तेल ऊपर चढ़ता कैसे चढ़ता है यार, देखो तो ये चढ़ता है हमारा केशिकात्व के कारण। केशिका क्या होती है? केशिका बहुत ही पतली, एक ऐसे समझ लो बहुत पतली और लंबी जो है नली होती है, जिसमें अगर आप इस, इस इसको आप पानी में डालोगे क्या होगा, तो ये पानी अपने आप ऊपर चढ़ जाएगा। यही कॉन्सेप्ट जो हमारा एक प्रश्न आता है हमेशा खेतों में, कहता है कि जो किसान होते हैं वो पानी भरने के बाद फिर जब खेत सूखता है उसको जोत देते हैं। क्यों जोत देते हैं? क्योंकि जो ज़मीन के अंदर जो पानी उनके खेत में भरा गया है वो केशिकत्व के कारण ऊपर आके सूख ना जाए, खेत सूख ना जाए, इसके लिए वो खेत को जुतवा देते हैं, जिससे कि ये नली नली जब टूट जाएगी तो पानी निकल ही नहीं पाएगा बाहर, है ना, वाष्पन कम हो जाएगा। तो ये भी एक प्रश्न आता है, तो वहाँ पे भी जो प्रश्न होता है हमारा कौन सा लगेगा? केशिकत्व ही लगेगा सही आंसर में, ठीक है ना। आ गया समझ में? चलो अगला क्वेश्चन देखो क्या है, छब्बीस नंबर प्रश्न, बहुत अच्छा क्वेश्चन शायद ये भी है, देखते क्या है, पता नहीं क्या है। वर्षा की बूंदें निम्न में से किसके कारण गोल हो जाती हैं? बताओ किसके कारण हो जाती है? भाई बारिश हो रही तो वहाँ पे गोली बनाता है कोई क्या? गोले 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 बना के बूंदे फेंकता है क्या कोई वहाँ से बारिश बारिश में से? नहीं, तो वहाँ से तो पता नहीं कैसे गिरती हैं, लेकिन यहाँ पे गोल हो जाती हैं नीचे आके। क्यों गोल हो जाती हैं? भाई देखो, हर जो पानी होता है या कोई भी द्रव होता है, इसके अंदर एक प्रॉपर्टी होती है कि वो अपना क्षेत्रफल कम करना चाहती है, और अगर क्षेत्रफल कम करने की बात आए तो जब गोल आकार होता है किसी भी द्रव का, तभी हमारा क्षेत्र पृष्ठ जो तनाव, जो पृष्ठ क्षेत्रफल होता है सबसे कम तभी होता है, इसलिए गोल होती है क्योंकि गोल का क्षेत्रफल कम होता है। और यही कॉन्सेप्ट लगता है पृष्ठ तनाव पे, ठीक है। क्षेत्रफल कम करने की जो प्रैक्टिस, जो कोशिश होती है उसी को पृष्ठ तनाव कह देते हैं हम लोग आगे। तो ये पृष्ठ तनाव है, ये कारण है इसका, ठीक है ना, गोल होने का कारण, ठीक है ना। चलो सत्ताईस नंबर प्रश्न, आसान क्वेश्चन शायद लग रहा है ये तो। अम्लीय विलयन का पीएच होता है, अम्लीय विलयन का पीएच कितना होता है? अगर पीएच मान लो सात से ज़्यादा है या सात से कम है या सात से बराबर, तीन चीज़ों पर बात करते हैं हम। अम्लीय है तो सात से कम होगा, जैसे नींबू वगैरह होते हैं तो उनका पीएच कितना होता है, टू के आसपास होता है या टू पॉइंट फाइव या थ्री, टू और थ्री के बीच में होता है, है ना। तो ये अम्लीय हो गए। जितने भी एसिड हैं वो सब सात से कम होंगे, सात से ज़्यादा पहुंच गया अगर तो भी दिक्कत, तब क्या हो जाएगा, सात से अधिक में हमारा बेस हो जाता है, क्षार बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं, क्षार या क्षारक जो भी कह लो, ठीक। अच्छा, अगर एग्जैक्ट सात है तो क्या हो जाएगा, उदासीन हो जाएगा। जैसे कि हमारा आसुत जल की बात करें, नॉर्मल जल की बात नहीं कर रहे हैं, आसुत जल जो होता है हमारा वो उदासीन होता है पूरी तरह से, ठीक है। मान लो यहाँ पे कह रहा है कि दस से ऊपर है तो दस से ऊपर होगा तो उसको क्या बोलेंगे, तो ये किसमें जाएगा, ये क्षार में चला जाएगा, ठीक है ना। तो चारों ऑप्शन हमने देख लिए हैं, मज़ा आ गया बिल्कुल एकदम, ठीक है ना। तो देखो अगला क्वेश्चन देखो अट्ठाईस नंबर, बायोगैस में मुख्यतः कौन सी गैस होती है? बायोगैस में तो बायोगैस जो बनती है किससे बनती है, चीज़ों के सड़, सड़, सड़ने गलने से या फिर गोबर, जैसे गोपति खास करके गोबर की बात करते हैं हम, गोबर और कूड़े को सड़ाते हैं जब, तभी बनता है हमारा बायोगैस। और बायोगैस में मेन जो कंटेंट होता है वो हमारा होता है मीथेन का, ठीक है, या मेथेन जो भी बोलो आप, सी एच फोर मीथेन का होता है। अच्छा, ब्यूटेन किसमें अधिकतम होती है? जैसे जो एलपीजी होती है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, इसमें जो हमारी जो मेन कंटेंट होता है वो ब्यूटेन का होता है। और एलपीजी के अंदर एक चीज़ मिलाई जाती है, जो एलपीजी वैसे क्या होती है, गंधहीन होती है, इसमें कोई भी गंध नहीं आती है, लेकिन जब रिसाव हो तो हमें पता चल जाए, इसके लिए हम लोग एथिल मरकैप्टन मिलाते हैं। इसमें क्या मिलाते हैं, एथिल मरकैप्टन, जिससे कि हमें पता चल जाए कि गैस का रिसाव हो रहा है और उसका रोकथाम करी जा सके, ठीक है ना। चलो अगला प्रश्न देखो क्या है, उनतीस नंबर कह रहा है कि सेलुलोज से बने कृत्रिम रेशे क्या कहलाते हैं? बताओ भाई क्या कहलाते हैं? सेलुलोज, सेलुलोज क्या होता है? सेलुलोज एक्चुअली ऐसी चीज़ है जो हमें पेड़ पौधों से प्राप्त होती है, है ना, पेड़ पौधों से प्राप्त होती है। तो अब पेड़ पौधे के जो जड़ वगैरह रेशे वगैरह होते हैं, मतलब सेलुलोज से क्या करते हैं, रिएक्शन करा के हम कृत्रिम रेशे बना लेते हैं, जिसको हम बोलते हैं रेयान, ठीक है ना। अच्छा, अगर हम रेशम की बात करें तो रेशम क्या है, ये इसको हम कृत्रिम को कभी-कभी संश्लेषित रेशे भी बोल देते हैं, ठीक है ना। लेकिन जब हम रेशम की बात करें तो रेशम हमारा क्या है, प्राकृतिक रेशा है, ठीक है ना, प्राकृतिक रेशा में आएगा। पॉलीथीन क्या है, वो तो भाई पॉलीथीन तो अलग ही चीज़ है। अगला प्रश्न देखो हमारा क्या है, थर्टी नंबर कह रहा है कि सिनेबार किसका अयस्क है? बताओ भाई किसका अयस्क है सिनेबार? तो ये बहुत बार पेपर में पूछा गया है यार सिनेबार। तो सिनेबार अभी हम लोग किसकी बात कर रहे थे, दो तीन बार हम लोगों ने बात करी प्रश्नों में, तो ये होता है हमारा पारा, एच जी, लैटिन नाम इसका क्या है, हाइड्रागेरम, ऐसे कुछ करके, करके नाम होता है। तो एच जी एस करके होता है, एच जी एस, ठीक है ना, ये पारा होता है सिनेबार। अच्छा, और अगर हम यहाँ पे बात करें लेड की, ठीक है, तो लेड का हमारा कौन सा एक एस्क होता है, ये भी पेपर में बहुत पूछता है। लेड का होता है galena, galena, P B S, P B S. Tin का पता है, चलो टिन का भी देख लो। टिन का होता है हमारे पास कैसीटेराइट, ठीक है ना, नाम बोल दे रहा हूं मैं, कैसीटेराइट, या फिर इसको बोलेंगे टिन पायराइट। हाँ, एक, एक और दूसरा चीज़ होती है टिन पायराइट, दो एस किसके या बता दी मैंने। जिंक का होता है, जिंक का तो बहुत आसान है, जिंक ब्लेंड, ठीक है, जिंक में तो जिंक का नाम ही लगा है, जिंक ब्लेंड, क्या लिख, गलत लिख दिया क्या, स्पेलिंग गलत हो गई, जिंक ब्लेंड, ओके। तो चलो अगला क्वेश्चन देखो क्या है। ओके, यहाँ पे तो थर्टी हमारे जो प्रश्न थे हमारे वो पूरी तरह से हमने इनको कवर कर लिया है, कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। और ये 500 की जो Series हमारी चल रही है, इसमें से हमारी पहली वीडियो थी ये, और I think आप लोगों को वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, लोगों को शेयर करें और दिखाएं कि यार ये यहाँ पे बहुत अच्छा पढ़ाया जा रहा है। अगर चीज़ें समझ में अच्छी लग रही हैं तो तभी करना, वैसे नहीं करना, कोई दिक्कत नहीं है मुझे, है ना। तो बने रहिएगा anupam classes के साथ, और ऐसे ही वीडियो भी हर सब्जेक्ट के लिए मैं कोशिश कर रहा हूँ कि हिंदी, इंग्लिश, हिंदी, संस्कृत या फिर जो, जो भी है सी डी पी हो गया, है ना, मेन मेन सब्जेक्ट जो हैं इनको मैं ज़रूर कंप्लीट करने की कोशिश करूँगा, जिससे कि आपकी तैयारी बेस्ट से बेस्ट हो। ओके, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।